Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, DElEd के जो फ़र्स्ट semester स्टूडेंट्स हैं उनका काफ़ी स्टूडेंट्स का ये कमेंट था कि सर एक बार DElEd का जो फ़र्स्ट semester का जो पेपर है वो आप दिखा दीजिए किस तरीके से आता है। तो हम आपके लिए लेकर के आए हैं जो आपका फर्स्ट पेपर है बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया। DElEd में फ़र्स्ट semester में जो आपका पहला पेपर है बाल विकास, ठीक है, बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया, ये आपका Question PAPER है 2022 का, ठीक है। ये हम पूरा पेपर आपके सामने आपको दिखाएंगे और इसका जो आंसर्स हैं वो भी हम आपको बता देंगे ताकि थोड़ा आपको जो इसके आंसर है वो भी क्लियर हो जाएं। ओके, पूरे पेपर को विधिवत तरीके से हम लोग समझेंगे और आप आगे बेहतर तैयारी कर सकें उसके लिए आपको पूरे Question PAPER की जानकारी होनी चाहिए। कितने हमारे लॉन्ग क्वेश्चंस रहेंगे, कितने शॉर्ट रहेंगे, कितने ऑब्जेक्टिव रहेंगे, है ना। तो ये जो आपका फर्स्ट पेपर रहेगा ये 50 नंबर का पेपर आएगा डियर फ्रेंड, ठीक है। 50 नंबर का पेपर रहेगा, समय आपका 2 घंटे का रहेगा, जिसमें निर्देश ये दिए जाते हैं कि सभी प्रश्न आपके अनिवार्य होंगे। प्रत्येक प्रश्न के निर्धारित अंक प्रश्न के सामने दिए गए हैं, यानी कि आपको कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, सभी प्रश्न आपके अनिवार्य होंगे। इस प्रश्न पत्र में तीन प्रकार के बहुविकल्पीय, अति लघुत्तरीय और लघुत्तरीय प्रश्न है। तीन प्रकार के आपको प्रश्न मिलेंगे आपके Question PAPER में। बहुविकल्पीय प्रश्नों के सही विकल्प छांट करके अपनी उत्तर पुस्तिका में आपको लिखना है। अति लघुत्तरीय जो प्रश्न होंगे उनकी शब्द सीमा 30 रखनी है आपको, यानी कि 30 शब्दों में इसको आंसर देना है। और जो लघुत्तरीय प्रश्न होगा उसका उत्तर लगभग 50 शब्दों में आपको देना है। आइए समझते हैं। देखिए अब इसमें जैसे पहला क्वेश्चन है बहुविकल्पी का, एक नंबर का क्वेश्चन बहुविकल्पी का होता है। क्वेश्चन कहता है कि बाल विकास के अंतर्गत ये Question PAPER, जैसा कि मैंने बताया 2022 में जो Question PAPER पूछा गया था वो है बाल विकास के अंतर्गत निम्नलिखित आयु वर्ग है, यानी कि कौन सा आयु वर्ग ऐसा है जो बाल विकास जिसके अंतर्गत आता है। तो जो बाल विकास है वह 0 से 18 वर्ष का ये आयु वर्ग होता है बाल विकास का। ओके, बुद्धि का विकास लगभग पूर्ण हो जाता है किस अवस्था में? तो बुद्धि का विकास बालक का जितनी बुद्धि डेवलप होनी होती है वो लगभग में अप्रॉक्स में कहाँ तक हो जाती है? किशोरावस्था में लगभग बच्चे का पूर्ण बुद्धि विकास हो चुका होता है। जो नवजात शिशु है, नवजात शिशु में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? नवजात शिशु में हड्डियों की संख्या 270 होती है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 कहता है, अब आप समझ पा रहे होंगे कि किस तरीके के क्वेश्चंस होते हैं, क्वेश्चंस का लेवल क्या होता है, ठीक है। इसका आइडिया इस Question PAPER के माध्यम से आपको लग जाएगा। सीखने को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? तो जो बच्चा लर्निंग करता है उस पर सबसे ज़्यादा प्रभाव किसका पड़ता है? सबसे ज़्यादा प्रभाव बच्चे की रुचि का पड़ता है, क्योंकि कोई भी चीज़ आप अगर लर्निंग कर रहे हैं, आप अगर कोई भी चीज़ सीख रहे हैं तो उसमें मोटिवेशन इंपॉर्टेंट तो होता है, आपका ध्यान भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो भी सीख रहे हैं उसकी तरफ अगर आपका ध्यान नहीं होगा तब भी आप उसको अच्छे से नहीं सीख पाएंगे। आपकी स्मृति कैसी है, आपकी यानी कि आपकी मेमोरी कैसी है, आप उसको कितना याद रख पाते हैं, सब चीज़ें ज़रूरी हैं। लेकिन ये पूछ रहा है कि सबसे महत्वपूर्ण क्या है। सबसे महत्वपूर्ण जो है वो आपका इंटरेस्ट है, क्योंकि अगर इंटरेस्ट नहीं होगा आपका तो चाहे जितना आपको मोटिवेट किया जाए, आप चाहे जितना उसमें ध्यान लगाएं, नहीं होगा, क्योंकि आपका इंटरेस्ट नहीं है। जिस चीज़ में हमारा इंटरेस्ट आ जाता है, हमें काम करने में मज़ा आता है, उसको हम आसानी से सीख लेते हैं। सीखने की सही परिभाषा क्या है? सीखने की सही परिभाषा है अनुभव और प्रशिक्षण के द्वारा अपने व्यवहार में परिवर्तन लाना, यही सीखना है। क्योंकि जो आपको एक्सपीरियंस है, जो ट्रेनिंग दी जा रही है, ठीक है, उस उसको यदि आप सीख रहे हैं अच्छे से तो जाहिर सी बात है आपके व्यवहार में, आपके क्रियाकलाप में कुछ परिवर्तन दिखाई देगा। यही लर्निंग है। अगला क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, जो कि प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? प्रयत्न एवं भूल का जो सिद्धांत है, ट्रायल एंड एरर थ्योरी जिसको कहते हैं, ये किसने दी थी? थॉर्नडाइक ने। किसने? थॉर्नडाइक ने, ऑप्शन सी। ठीक है, प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत का प्रतिपादन थॉर्नडाइक ने किया था। थॉर्नडाइक का मानना है कि पशु हो या मनुष्य हो, किसी कार्य को प्रयत्न और भूल की प्रक्रिया के द्वारा ही सीखता है। ये कहते हैं कि व्यक्ति पहले प्रयास करता है, क्या करता है? प्रयास करता है, प्रयत्न करता है, फिर गलती करता है, फिर प्रयास करता है, फिर उसमें कुछ सुधार करता है, फिर प्रयास करता है। इस तरीके से धीरे धीरे वो प्रयास करते करते एक दिन सही सटीक जानकारी इसको मिल जाती है, यानी कि वो पूरी तरीके से सीख लेता है। तो ये है थॉर्नडाइक का सिद्धांत। और ये जो कंटेंट हमारा होता है पेड, इसमें देखिए अधिगम के बारे में, जैसा कि थॉर्नडाइक का जो ये सिद्धांत है, थॉर्नडाइक ने किस पर प्रयोग किया था? थॉर्नडाइक ने बिल्ली पर प्रयोग किया था। और जैसा कि मैंने बताया कि थॉर्नडाइक का क्या कहना है, ये कहते हैं कि पशु हो या मनुष्य हो, किसी कार्य को प्रयत्न और भूल की प्रक्रिया के द्वारा ही सीखता है, है ना। प्रयास करेगा, फिर गलती करेगा, सीखेगा। तो इन्होंने जो प्रयोग किया था वो बिल्ली पर प्रयोग किया था। इन्होंने क्या किया था कि थॉर्नडाइक ने एक पिंजरे में भूखी बिल्ली को बंद कर दिया था, बाहर एक मरी मछली रख दी थी और फिर पिंजरे में क्या था, एक लीवर लगा होता है, है ना, जिस पर पैर, ये लीवर है ना, ये लीवर लगा हुआ है, जिस पर पैर पड़ने पर गेट खुल जाता है। बिल्ली भूख के मारे छटपटाती है, इधर उधर घूमती है, अचानक उसका पैर उस लीवर पर पड़ जाता है, गेट खुल जाता है और बिल्ली अपने लक्ष्य तक यानी मछली तक पहुंच जाती है। पहले बिल्ली बिल्ली बहुत सारी गलतियां करती है, बाद में वो खटका को दबाती है और भोजन पा लेती है। ये जो प्रयोग है यानी सिद्धांत, ये बताता है कि जब हम प्रयास करेंगे तो गलतियां तो होंगी ही, है ना, गलतियों से डरेंगे तो फिर प्रयास नहीं कर पाएंगे, लेकिन अंत में हम अपने लक्ष्य तक पहुंच जाएंगे, यानी कि हम सीख जाएंगे। ओके, तो ये जो कंटेंट हमारा ये पेड होता है और ये कंप्लीट नोट्स आपको Whatsapp पे प्रोवाइड करा दिए जाते हैं, जिसके माध्यम से आप कम से कम समय में कम से कम शब्दों में बेहतर सीख सकते हैं।
अब हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है कि बालक के नैतिक विकास का क्या तात्पर्य है। बालक के नैतिक विकास का, मोरल डेवलपमेंट का मतलब होता है बच्चे में सामाजिक विकास होना, क्योंकि नैतिकता बच्चे को कहाँ दिखानी है? नैतिकता बच्चे को समाज में ही दिखानी है। समाज के लोगों के साथ कैसा व्यवहार, कैसी बातचीत, जो बड़े हैं उनके साथ कैसी बातचीत करनी है, अपने दोस्तों के साथ कैसे रहना है, है ना, यही नैतिक विकास का तात्पर्य है, यानी कि बच्चे का सामाजिक विकास। निम्न से कौन सा प्रकार मनोवैज्ञानिक है? तो यहाँ पे जो बहिर्मुखी है यह मनोवैज्ञानिक प्रकार के अंतर्गत आता है, क्योंकि मनोविज्ञान के अंतर्गत व्यक्ति को तीन उसके प्रकार बताए गए हैं कि जो बालक है वो अंतर्मुखी हो सकता है, बालक बहिर्मुखी हो सकता है, बालक उभयमुखी हो सकता है। उभयमुखी वो होता है जिसमें अंतर्मुखी और बहिर्मुखी के दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, उसको उभयमुखी कहते हैं। तो ये प्रकार जो है मनोविज्ञान के अंतर्गत आते हैं। आत्मकेंद्रित व्यक्ति जो होता है वो अंतर्मुखी होता है। अंतर्मुखी व्यक्ति दूसरों से मतलब नहीं रखता है, अपने काम से काम रखता है, है ना। और जो बहिर्मुखी होता है वो सबसे मिलने जुलने वाला होता है। चिंतन के साधनों में एक है, चिंतन के साधनों में संकेत भी इसका एक चिंतन का साधन माना जाता है। क्वेश्चन कहता है बालक में अभिप्रेरणा उत्पन्न करने का प्रमुख स्रोत क्या है? बालक में यदि आपको मोटिवेशन क्या करना है, बालक में मोटिवेशन उत्पन्न करने का प्रमुख सोर्स क्या है, तो वो है इन ये सभी चीजें, चाहे वो उद्दीपक हो। उद्दीपक का मतलब क्या होता है? उत्तेजित करने की प्रक्रिया। रुचि क्या है? इंटरेस्ट, और उसकी नीड, क्योंकि बच्चे में अब मोटिवेशन तभी उत्पन्न होगा जब उसको नीड होगी। किसी काम की अगर आपको ज़रूरत है तो आप उस काम को करेंगे, ज़रूरत नहीं है तो फिर आप इतना उसमें इंटरेस्ट नहीं लेंगे, है ना। आपकी रुचि भी उसमें होनी चाहिए। अगला पॉइंट है, इस क्वेश्चन है कि स्मृति एक आदर्श पुनरावर्ती है, यह कथन किसका है? ऐसा यह जो कथन है वो स्काउट का है। सृजनात्मक बालक की विशेषता है कि वह जो क्रिएटिव बच्चा होता है, जो बच्चा क्रिएटिव होता है, हर समय कुछ ना कुछ नया क्रिएट करने की कोशिश करता है, सीखने के लिए तत्पर रहता है, उसकी विशेषता ये होती है कि वो एक तो संवेदनशील होता है, परिहास प्रिय होता है। परिहास प्रिय का मतलब होता है हंसी मजाक करने वाला होता है, जिज्ञासु, हर एक चीज को जानने का प्रयास करता है। ये सभी विशेषताएं सृजनात्मक बालक में देखने को मिलती हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कि संवेग का प्रकार कौन सा नहीं है। डिफरेंट संवेग कितने होते हैं? देखिए मैकडूगल ने क्या बताया है, मैकडूगल ने बताया है कि हमारी चौदह मूल प्रवृत्तियां होती हैं। कितनी? चौदह मूल प्रवृत्तियां होती हैं। किसने बताया है? मैकडूगल ने बताया है। और ये बताया कि हर एक मूल प्रवृत्ति से एक संवेग जुड़ा होता है, हर एक मूल प्रवृत्ति से एक संवेग जुड़ा होता है। ओके, और संवेग का इसमें प्रकार कौन सा नहीं है? देखिए जो आपका आ, क्रोध है, ये क्या है? एंगर, ये भी एक संवेग है, है ना। क्रोध जो संवेग है इसकी मूल प्रवृत्ति क्या होगी? इसकी मूल प्रवृत्ति युयुत्सा हो जाएगी, जिसको हम इंग्लिश में कॉम्बैट कहते हैं। जो भय है यह भी क्या है? एक संवेग है, है ना, फियर संवेग है। इसकी मूल प्रवृत्ति पलायन, भागना या स्केप हो जाएगी। ओके, संवेग है कौन सा नहीं, तो आपका जो ये क्या कहते हैं इसको, ध्यान जो है यह संवेग नहीं है, ये आपकी मूल प्रवृत्ति है। ठीक है, फ्रायड के अनुसार आक्रामकता का क्या कारण है? आक्रामकता का कारण आपका उद्दोलन हो सकता है। ये इस तरीके के आपके जो क्वेश्चंस रहेंगे ये ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। ऑब्जेक्टिव में कितने क्वेश्चंस मिले आपको? ऑब्जेक्टिव में 15 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, यानी कि 15 नंबर आपके ऑब्जेक्टिव से पक्के हो जाएंगे। ओके, ठीक है, अब बात करते हैं, हम ये देखते हैं कि जो अतिलघुत्तरीय क्वेश्चंस होते हैं वो किस तरीके के पूछे जाते हैं। अच्छा, जो हमने अभी आपको पीडीएफ दिखाई, जो हमारा कंटेंट मैंने आपको दिखाया, वो अगर आप लेना चाहें तो आप हमें इस नंबर पे 9628182649 इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आपको आपके 8 सब्जेक्ट्स होते हैं, 8 सब्जेक्ट्स की कंप्लीट पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाती है। पहले तो टॉपिक वाइज कंटेंट, फिर आपको क्वेश्चन आंसर, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, हर तरीके का कंटेंट आपको दिया जाता है। ओके, चलिए अब बात करते हैं। अच्छा, हमारा कंटेंट लेने के बाद आपको बाहर से कुछ भी कॉपी, किताब, Question PAPER लेने की आवश्यकता नहीं रह जाएगी। अतिलघुत्तरीय में जैसे पहला क्वेश्चन आपका कहता है कि शिक्षक को बाल विकास का ज्ञान क्यों आवश्यक है, दो कारण बताइए। तो एक टीचर के लिए बाल विकास, CHILD DEVELOPMENT का जो उस ज्ञान है वो इसलिए आवश्यक है। पहली बात तो टीचर को व्यक्तिगत भिन्नता का ज्ञान हो जाता है कि हर एक व्यक्ति, हर एक बालक में उसकी रुचि, योग्यता, क्षमता अलग-अलग होती है। दूसरी बात यह है कि कक्षा में टीचिंग और लर्निंग का एक अच्छा एटमॉस्फेयर क्रिएट करने में टीचर, टीचर की हेल्प हो जाती है। वो अच्छा एटमॉस्फेयर क्रिएट कर पाता है, वो समझ पाता है कि मुझे किस समय, कब और कौन सा विषय पढ़ाना है जिसमें सभी बच्चे रुचि ले पाएँ। दूसरा क्वेश्चन कहता है कि शैशवावस्था की प्रमुख दो विशेषताएं बताइए। शैशवावस्था की दो विशेषताएं, ये नंबर एक तो शारीरिक विकास में तीव्रता होती है, दूसरी बात दूसरों पर निर्भर होता है, वो असहाय स्थिति में होता है, तीसरी बात अनुकरण द्वारा सीखने की प्रवृत्ति उसमें होती है। ठीक है, ये सभी विशेषताएं शैशवावस्था की हो जाएंगी। किशोरावस्था का क्या तात्पर्य है? किशोरावस्था ये जो है कि बाल विकास की तीसरी अवस्था है। किशोरावस्था बाल विकास की तीसरी अवस्था है। ओके, ये 12 से 18 साल तक की होती है। 12 से 18 साल तक की जो अवस्था है ये किशोरावस्था है। और स्टेनले हॉल ने कहा है किशोरावस्था बड़े ही संघर्ष, तनाव, तूफान और विरोध की अवस्था है। ये हो गया हमारा किशोरावस्था, एक नंबर में हमें इतना ही लिखना है। अगला क्वेश्चन कहता है समायोजन क्या है, व्हाट इज एडजस्टमेंट। देखिए समायोजन जो है, समायोजन एक कह सकते हैं निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने और वातावरण के बीच में एक संतुलन कायम करता है, संतुलित संबंध रखने के लिए अपने व्यवहार में परिवर्तन करता है। ठीक है, कि हम भाई एडजस्ट तो करते ही हैं। समायोजन का मतलब क्या होता है? एडजस्ट, है ना, एडजस्ट करना। समायोजन का मतलब होता है एडजस्ट करना, ठीक है। हम बहुत, हम लाइफ में कई बार एडजस्ट करते हैं, दिन में कई बार एडजस्ट करते हैं। अरे किसी ने कुछ कह दिया, कोई बात नहीं, जाने दो यार, हम एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। या मतलब हम अपने सोसाइटी में अगर हमको नहीं भी बन पा रहा है, किसी से नहीं बन रही है, पड़ोसी से नहीं बन रही है, फिर भी हम एडजस्ट कर रहे हैं ना, तुरंत घर छोड़ के तो नहीं भाग जाते। तो समायोजन हम विद्यालय में एडजस्ट करते हैं, घर परिवार में एडजस्ट करते हैं, यही एडजस्टमेंट है, है ना, जहाँ पे हम अपने और वातावरण के बीच एक संतुलित संबंध जो है रखने के लिए अपने व्यवहार में परिवर्तन कर लेते हैं। तर्क का क्या मतलब है, तर्क का क्या तात्पर्य है? देखिए अब यहाँ पे समझेंगे कि तर्क क्या है। जस्ट मोमेंट प्लीज। तर्क का मतलब क्या होता है कि जैसे कि उद्देश्यों या लक्ष्यों को मन में रख करके क्रमानुसार चिंतन करना ही तर्क कहलाता है। जो भी हमारे उद्देश्य हैं, जो भी लक्ष्य हैं, उनको अपने मन में रख करके फिर उनका एक सीक्वेंस में चिंतन करना तर्क कहलाता है। ओके, फिर अगला क्वेश्चन है सामाजिक विकास क्या है। देखिए सामाजिक विकास का मतलब होता है बच्चे में सोशल डेवलपमेंट होना। ओके, ये वो प्रोसेस है जिसके द्वारा व्यक्ति सामाजिक वातावरण के साथ एडजस्ट करता है, समाज के जो नियम हैं उनके हिसाब से चलता है, समाज के नियमों के विरुद्ध नहीं जाता है और अपनी इच्छाओं पर भी कंट्रोल करता है। हमारी इच्छाएं तो बहुत होती हैं, लेकिन समाज हमें बहुत सारे काम ऐसे हैं जो करने से रोकता है, है ना। हमारी आवश्यकताओं पर हम नियंत्रण लगाते हैं, दूसरों के प्रति हमारे क्या कर्तव्य हैं हम उनको समझते हैं और लोगों के प्रति अच्छे सामाजिक संबंध स्थापित करने का प्रयास करते हैं। यही सामाजिक विकास है। व्यक्तित्व की कोई एक परिभाषा लिखिए। व्यक्तित्व की क्या परिभाषाएं होती हैं? देखिए इसीलिए हम बार बार कहते हैं कि मतलब आप कोई भी टॉपिक पढ़ें तो उसकी दो परिभाषाएं जरूर नोट करके जाएं। अब यहाँ पे व्यक्तित्व की परिभाषा आपसे पूछ रहा है, तो व्यक्तित्व की देखिए परिभाषा चाहे आप छोटी लिखें या परिभाषा बड़ी लिखें, ठीक है, आ, आपको मार्क्स उतने ही मिलने हैं। तो व्यक्तित्व की परिभाषा अगर हम बात करें तो व्यक्तित्व गुणों का समन्वित रूप है, ऐसा गिलफोर्ड महोदय कहते हैं। वुड्सवर्थ की डेफिनेशन है कि व्यक्तित्व व्यक्ति के व्यवहार का एक समग्र विशेषता है। वैलेंटाइन कहते हैं कि व्यक्तित्व जन्मजात और अर्जित प्रवृत्तियों का योग है। इस तरीके से आप परिभाषाएं लिख सकते हैं। आवाज में भारीपन किस अवस्था में आता है? आवाज में भारीपन किशोरावस्था में आता है, है ना भाई। जो शैशवावस्था होती है उसमें बहुत महन आवाज होती है, बाल्यावस्था में थोड़ी उससे ठीक होती है, फिर जो किशोरावस्था आती है तो उसमें आवाज में भारीपन आ जाता है। अगला क्वेश्चन कहता है अधिगम का अर्थ स्पष्ट कीजिए, अधिगम क्या होता है? देखिए अधिगम क्या होता है? अधिगम का मतलब जो अधिगम है ये सीखने सिखाने का एक प्रोसेस है। किसका? सीखने सिखाने की एक प्रक्रिया है। जैसा कि क्रो एंड क्रो भी कहते हैं कि अधिगम जो है वो आदतों, ज्ञान और अभिवृत्तियों का अर्जन है, है ना। ये अधिगम हो गया। कल्पना से आप क्या समझते हैं? कल्पना क्या है?
कल्पना का मतलब होता है इमेजिनेशन करना। आपने पहले आ, आ, कुछ भी आ, कोई भी कहीं घूमने गए या वहाँ की आप इमेजिनेशन कर रहे हैं, या पहले आपसे कोई किसी से आ, कोई लड़ाई झगड़ा हो गया, फिर आप इमेजिनेशन कर रहे हैं बैठ करके, यार हमें ऐसा नहीं कहना चाहिए था, हमें गलत कर दिया। आप वो जो कहानी है उसको फिर से क्रिएट कर रहे हैं, है ना, उसके बारे में सोच रहे हैं, ये इमेजिनेशन हो गया, ठीक है। रुचि के भेद बताइए, इंटरेस्ट, टाइप्स ऑफ इंटरेस्ट। देखिए जो रुचि होती है वो दो प्रकार की होती है। एक तो इंटरेस्ट आपका जन्मजात होता है, क्या होता है? जन्मजात। दूसरा अर्जित होता है। ओके, जो अर्जित होता है वो हमारा बदलता रहता है समय के अनुसार। फिर क्वेश्चन कहता है बुद्धि परीक्षण कितने प्रकार के होते हैं। बुद्धि परीक्षण अगर हम बात करें तो प्रशासन की दृष्टि से बुद्धि परीक्षण दो प्रकार का होता है, एक तो व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण, दूसरा आपका सामूहिक बुद्धि परीक्षण। अमूर्त बुद्धि से आप क्या समझते हैं? अमूर्त बुद्धि जो होती है इसका मतलब होता है जिस इसको हम इंग्लिश में एब्स्ट्रैक्ट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एब्स्ट्रैक्ट भी कहते हैं। एब्स्ट्रैक्ट, एक सेकेंड प्लीज, एब्स्ट्रैक्ट इंटेलिजेंस भी इसको कहते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये होता है, इसको हम सूक्ष्म बुद्धि भी कहते हैं। अमूर्त या सूक्ष्म बुद्धि वाले जो व्यक्ति होते हैं उनका संबंध सूक्ष्म चिंतन या मनन से होता है। जैसे जो चित्रकार होता है, कवि होते हैं, लेखक होते हैं, दार्शनिक होते हैं, उनमें ये सूक्ष्म बुद्धि पाई जाती है, उनमें ये अमूर्त बुद्धि पाई जाती है। अमूर्त बुद्धि का मतलब है जो चीज़ हमारे सामने नहीं है फिर भी हम उसके बारे में सोच करके, उसके बारे में कल्पना करके दूसरों के सामने उसको प्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। जैसे चित्रकार जो है उसके अंदर अमूर्त बुद्धि होती है, वो किसी भी चीज के बारे में सोच करके उसकी इमेजिनेशन करके उसको चित्र के रूप में हमारे सामने रख देगा, है ना। कवि कविता के माध्यम से हमारे सामने रख देगा। ये क्या है? अमूर्त बुद्धि इन लोगों में होती है। फिर क्वेश्चन कहता है शारीरिक विकास का अध्ययन क्यों जरूरी है? दो कारण बताइए। शारीरिक विकास क्यों जरूरी है, शारीरिक विकास का अध्ययन क्यों जरूरी है? देखिए शारीरिक विकास जो है, फिजिकल डेवलपमेंट अध्ययन इसलिए जरूरी है, हमें ये पता लग जाए, लग पाए कि क्या सभी व्यक्तियों में, सभी बालकों में फिजिकल डेवलपमेंट एक जैसा होता है या उसमें कुछ भिन्नता होती है। फिजिकल डेवलपमेंट पर क्या जीन्स का, एटमॉस्फेयर का कोई फर्क पड़ता है, नहीं पड़ता, इन सब चीज़ों के लिए जरूरी है। बाल्यावस्था की दो विशेषताएं बताइए। वेरी गुड। बाल्यावस्था में एक तो शारीरिक और मानसिक विकास में स्थिरता आ जाती है, दूसरी मानसिक योग्यता में वृद्धि हो जाती है। ये बाल्यावस्था की दो विशेषताएं हो गई। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। क्वेश्चन कहता है 31 नंबर क्वेश्चन कहता है कि अधिगम की विशेषताएं बताइए। अधिगम की विशेषताएं क्या है? देखिए लर्निंग क्या है? लर्निंग एक सीखने की एक जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। एक तो ये विशेषता हो गई। सीखने में मानसिक विकास होता है, सीखने की क्रिया उद्देश्यपूर्ण होती है, ठीक है, ये सब चीजें हम इसमें लिख सकते हैं। सीखने की प्रभावशाली विधियां कौन-कौन सी हैं? सीखने की प्रभावशाली विधियों की बात करेंगे।
देखिए जो कंटेंट है उसमें लिखा हुआ है, दिया हुआ भी है, अधिगम की जो प्रभावशाली विधियां हैं या फिर सीखने की प्रभावशाली विधियां, जैसे नंबर एक तो करके सीखना, लर्निंग बाय डूइंग हो गया आपका, ठीक है। दूसरा है अनुकरण द्वारा सीखना और परीक्षण करके सीखना, निरीक्षण करके सीखना, प्रोजेक्ट विधि के माध्यम से सीखना और ग्रुप के माध्यम से सीखना। ये क्या है? ये अधिगम की बहुत ही प्रभावशाली विधियां हैं। अगला क्वेश्चन किस कौन सा है? अगला क्वेश्चन है हमारा तैंतीस नंबर, किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, तूफान, विरोध की अवस्था है, ऐसा स्टेनले हॉल कहते हैं। इस कथन की विवेचना करनी है, इसी को आपको चार लाइन में और थोड़ा बढ़ा के लिख देना है। बाल विकास की आवश्यकता और महत्व पर प्रकाश डालिए, बाल विकास की आवश्यकता क्यों होती है, उसका क्या इंपॉर्टेंस है। किशोरों की व्यवहार संबंधी समस्याओं को संक्षेप में लिखना है। चिंतन का शिक्षा में क्या महत्व है, मानसिक विकास के विभिन्न पक्ष कौन-कौन से होते हैं, बुद्धि से आप क्या समझते हैं, इसका मापन किस प्रकार किया जाता है, ठीक है। व्यक्तित्व मापन की कौन-कौन सी विधियां होती हैं और किसी एक विधि का वर्णन करना है। वंशानुक्रम के नियमों का वर्णन कीजिए। वंशानुक्रम क्या होता है? माता पिता से संतानों को जो गुण प्राप्त होते हैं उन्हें हम वंशानुक्रम कहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमारा Question PAPER था। ये क्वेश्चंस जो रहेंगे आपके, अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि पंद्रह क्वेश्चंस हमारे ऑब्जेक्टिव में हैं और फिर पंद्रह क्वेश्चंस हमारे अति लघुत्तरीय में हैं। पंद्रह पंद्रह तीस हो गए, तीस वो हो गए और इकतीस से लेकर चालीस तक बीस ये हो गए। तो इस तरीके से पचास नंबर का पेपर आपका ये बन जाता है। सभी क्वेश्चंस हमने ऑलमोस्ट डिस्कस कर दिए हैं, कुछ क्वेश्चंस लघुत्तरीय को छोड़ करके, और बाकी जो हमारा कंटेंट है अगर आप उससे पढ़ना चाहें, ठीक है, बेहतर करना चाहें तो आप में इस नंबर पे फटाफट व्हाट्सएप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। क्लासेज आपकी कंटिन्यू है, क्लासेज अटेंड करते रहिए। Nine six two eight one eight two six four nine. Thank you so much.